हेलो फ्रेंड, आज हमारे किचन में आपका फिर से स्वागत है। आज हम एक नई वीडियो लेकर आई हूँ जो आपके सामने शेयर करने जा रही हूँ। आज हम dal palak की recipe बताएंगे जो गांव में बहुत ही ज़्यादा पस-, पसंद की जाती है। और आज हम देसी स्टाइल में palak dal बनाएंगे, तो ये वीडियो एंड तक ज़रूर देखिएगा, मिस नहीं कीजिएगा। चलिए बनाना स्टार्ट करती हूँ। अब हमने यहाँ पे पालक को अच्छे से साफ़ कर लिया है पानी में दो तीन बार, ताकि इसमें जो मिट्टी और डस्ट वगैरह है निकल जाए। तो इसे अब हम देखिए, ये इस तरह की है pahadi palak, तो इसको हम अच्छे से साफ़ कर लिया है। अब इसे हम इसे बराबर सेट कर लेते हैं। अब हमने यहाँ पे सेट कर लिया है और अब इसे हम चाकू से काट देंगे। इसका जो है डंठल निकाल देते हैं। हमें बारीक इसे काटना है। ये पालक को हम काटते हैं तो इसमें थोड़ा सा चिकनापन रहता है। इसी तरह हमें सारी पालक को काट लेना है। ये पालक हमने ढाई सौ ग्राम ली थी। अब हम पालक यहाँ पे सारी काट ली है। अब हम इसमें दाल डालेंगे। ये दाल हमने दो सौ ग्राम ली हुई है उड़द की। उड़द की दाल में बहुत ही टेस्टी बनती है। अब यहाँ पे हमने भगोना रखा हुआ है, इसमें पानी एक लीटर रखा हुआ है। अब इसे थोड़ा हम बॉयल होने देंगे। यहाँ पे पानी बॉयल होने लगा है। अब इसे हम पालक डाल देंगे। पालक हमारी उबलने लगी है, इसे थोड़ा चला देते हैं। और अब हम यहाँ पे दाल डालेंगे। दाल हमने धुल के इसमें डाल दी है। फिर से चला देते हैं। अब हम इसमें नमक ऐड करेंगे। स्वाद के अनुसार डालना है नमक। चला देते हैं ताकि नमक अच्छे से मिक्स हो जाए। अब चलाने के बाद में हम इसे अब ढक देते हैं। आप चाहे तो कुकर में भी दाल को बना सकते हैं। अब यहाँ हम फिर से चला देते हैं। इसी तरह हमें बीच-बीच में चलाते रहना है और पंद्रह से बीस मिनट तक पकाते रहना है। यहाँ पे देखिए दस मिनट बाद इस तरह की दाल हो चुकी है। अब इसे हम और थोड़ा पकाएंगे और फिर इसे हम गैस को बंद कर देते हैं।
अब हमारी दाल पक चुकी है, गैस को बंद कर देते हैं। अब इसमें हम तड़का लगाएँगे। यहाँ पे हमने तेल गैस पे रख दिया है गरम करने और इसमें अब हम लहसुन डाल दिया है। लहसुन को जब तक ब्राउन कलर नहीं हो जाता तब तक हमें पकाना है। लहसुन को थोड़ा चला देते हैं ताकि अच्छे से पक जाए। यहाँ पे देखिए अब ब्राउन कलर हो चुका है। अब इसमें हम दो हरी मिर्च डाल देंगे, जिससे स्वाद और अच्छा बढ़ जाता है। अब यहाँ पे लहसुन पक चुका है। अब इसे हम दाल में तड़का लगाते हैं। अच्छे से मिला देना है, फिर इसे ढक देना है। अब यहाँ पे दाल को देखिए, अब इसे हम चला देते हैं अच्छे से, ताकि जो तेल लहसुन अच्छे से मिक्स हो जाए। अब यहाँ पे दाल अच्छे से मिक्स हो चुकी है, तड़का लग चुका है। अब इसमें हम एक चीज़ और डालते हैं, वो डालेंगे हींग। हमने यहाँ पे दाल का थोड़ा सा जूस निकाला हुआ है, इसी में हमने हींग डाल दी है और थोड़ा सा इसे पका लेना है ताकि अच्छे से पक जाए। अब इसे हम दाल में डाल देंगे। हींग लगाने से क्या होता है, ये पेट के लिए अच्छा रहता है, इसीलिए हम हींग लगाते हैं और दाल का स्वाद भी बढ़ जाता है। अब हमारी दाल की रेसिपी यहाँ पे बनके तैयार हो चुकी है। दोस्तों, अगर मेरा वीडियो पसंद आया तो लाइक करें, शेयर करें और।